ओख्रा गाउं कुए में गिरे पिता पुत्र को ग्रामिनों द्वारा बचाया गया जानकारी के मताबिक बताया गया कि चानपुर्थाना शेतर के ओख्रा गाउं निवासी मनुराम एवं उनका 18 वर्षिय पुत्र रजनीस कुमार है वहीं यूवक ने गाउं के पश्चिन की और गूमने के लिए निकला था तब यह चानक कुए में जा गिरा जब तेर तक घर नहीं पहुँचा तो परिजानों ने उसकी काफी खोजबी शुरू की उसके पिता खोज़ते हुए गाउं के कुए के पास पहुचे तो देखा की लड़का कुए में गिरा हुआ है उसके बाद पिता ने पुत्र को बचाने के लिए कुए में छलांग लगा दी आसपास के लोगों का कुए के पास काफी भीड जुट गया जिसके बाद ग्रामिनों की मदद से काफी मशक्कत के बाद पिता पुतर को सही सलामत बहर निकाल लिया गया आईए चलते हैं दूसरे खबर की ओर जिगनी दा मोदरपूर रविवार की रातरी इट भट्टा पर एक मुंसी को अग्याट लोगो द्वारा मारपीट कर गंभी रूप से घायल कर दिया गया जानकारी के मताबिक बताया गया कि भववथाना शेतर के जिगनी गाउनिवासी सत्तिना रायन धोबी के पुतर जंगी राम धोबी बताया गया है घायल ने बताया कि अपने घर से जिगनी दामोदरपूर इट भट्टे पर जा रहा था जो मैं मुंशी का काम करता हूँ तब ही पीछे से घार लगाया गयाट साथ लोगों ने लाठी डंडे से मार पीट कर गंभी रूप से घायल कर दिया रातरी में किसी को पहचान नहीं पाया जिसके बाद किसी तरह अपने घर पर आया जिसके बाद सदर अस्पताल में चिकिस्तक द्वारा भरती कर घायल मुंशी का इलाज किया गया है आईए चलते हैं तीसरे खबर की ओ बचेदाने खराब मामले में डॉक्टर के विरुध पती ने सीस का रियाले में दिया आवेदन दिये गए आवेदन में बताया कि मोहनिय थाना शेतर के पिप्रागाउन निवासी मुन्ना यादव की पतनी तारा देवी का मोहनिय अनुमंडल अस्पताल में 10 जनवरी को प्रसब हुआ था वहीं पती ने आरोप लगाते हुए कहा कि डॉक्टर और स्वास्त कर्मी द्वारब प्रसब के दौरान लापरवाही की गई जो मेरी पतनी का बश्यदाने खराब हो गया जिसके बाद डॉक्टर ने रेफर कर दिया उसी मामले को लेकर भभवा सीएस कार्याले में आवेदन देने पहुँचा हूँ ताकि इस मामले को की जाच करवाई जा सके आईए चलते हैं चौथी खबर की ओर जहां उसी मामले में लोगों ने पांच सुत्री मांगो को लेकर डियापन सौपा है आईए चलते हैं पांच वेखाबर की ओर भभवा जिला समार नाले पर बकसर में किसान पर फुलीस द्वारा किये गए लाठी चार्ज मामले में आज भाजपा कारे करताओं के द्वारा जिला समार नाले पर एक दिवसिये धातना प्रतर संदिया गया बतादे कि बकसर के बननारपूर चौसा में पुलीस द्वारा रातरी को किसानों पर लाठी चार्ज किया गया था ये घोर नींदिनिये हैं आएए चलते हैं छटे खबर की ओर अधौरा के जंगल में मुशरवा बाबा के पास बंदर को बचाने में बाइक सबार दो वैक्ति गिर कर गंभी रूप से घाया घायल वैक्ति अधौरा निवासी शुखु सिंग का 32 वर्षी पुतर बुल्लु सिंग एवं भबवा निवासी सुर्गे सुरेश पासवान का 37 वर्षी पुतर मंटु कुमार पासवान बताया गया है जानकारी के मुताबिक बताया गया कि दोनों बाइक से भबवा के अधौरा जा रहे थे तबी मुशर्वा बावा के पास अचानक बंदर आ गया जिसको बचाने में दोनों गिर कर घायल हो गए जिसके बाद दोनों को इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया जहां दोनों घायलों का चिकितसक द्वारा भरती कर इलाज किया गया है आईए चलते हैं सात्वे खबर की ओर सोमवार को भबुआ करने राम धर्मशाला में जिलास तरिये कारेकरता सम्मेलन वा शहीद कॉमरेड महेंदर सिंग का शहादत दिवस बनाया गया वहीं भागपा माले की जिलास अचीफ मोर्धवज सिंग ने बताया कि जिलास तरही कारेकरता सम्मेलन के साथ सहीद कॉमरेड महेंदर सिंग के जहादत दिवस भी बनाया गया जहां सभी कारेकरताओं ने बारी बारी से उनके तैली चितर पर माले आर्पन कर उनको श्रधांजरी दिये उसके साथ ही पार्टी को मजबूत बनाने को लेकर कई बिद्बू पर चर्चा भी की गई आईए चलते हैं आठवी खबर की ओर सुमवार को अखलासपुर गाउं के पास ए रिक्षा के पलटने से एक महिला गंभी रूप से घायर हो गई घायल महिला भबूआ थाना शेतर के कुंज गाउन निवासी प्रमोत कुमार सिंग की 40 वर्ष ये पत्नी कंचन देवी बताई गई है जानकारी के मताबिक बताया गया कि महिला भबूआ से बजार कर अपने गाउं के लिए जा रही थी तभी अखलासपुर गाउं के पास ए रिक्षा अचानक पलट गया जहां ए रिक्षा पर सवार महिला गिरकर कभी रूप से घायल हो गई घायल महिला को भबूआ के सदर अ आने के लिए प्ले स्टोर से कैमोर न्यूज अप को इंस्टॉल कीजिए